नमस्कार मित्रों जय हो स्री सनी देव महराज दोस्तों श्वागत्याब शभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से एक नई और ताजा वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं तीस सितंबर शनी वार आपके राशी के महराशी फिल के बारे में तीस सितंबर शनी वार के दिन आपके लिए कैसी रहेंगे इस दिन कैसी इस्ततियों का निर्माण होगा आपकी लबलाइप कैसी रहेगी स्वास्त कैसा रहेगा और आपका कैरियर बिजनस कैसा चलेगा साथी जानेंगे इस दिन कौन से लाब होंगे कौन से फायरी होंगे और आपका सुबरंग और शुब अंक क्या रहेगा कितना प्रतीशत भागे आपका साथ निभाएगा और किस तरह से प्लान करके चलें ताकि दिन बने सबसे खास सबसे बैतर लेकिन उससे पहले आज के गिरह नक्षत्र और पंचाम के बारे में जांग लेती हैं दोस्तों आज दिनांक 30 शितंबर 2023 दिन शनी बार तिथी कि अगर बात करें तो क्रश्न पक्ष की प्रती पदा थे थी दोपहर बारा बजगर 21 मिनट तक रहेगा और नक्षत्र है रेवती आज का अविजित महर्द का समय ग्यारा बजगर 53 मिनट से 12 बजगर 40 मिनट तक रहेगा बहीं अगर राहुकाल अठ्धात दिन का असुब समय के बात करे तो 9 बजकर 19 मिनट से 10 बजकर 48 मिनट तक रहेगा दोस्तों इस राहु काल में कोई भी नए कामों की शुरुवात ना करें नहीं तो विगनबाधा आ सकती है अब बात करती हैं सूर्य और संद्रमा की तो सूर्य करन्या राशी पर गोचर कर रहे हैं लेकिन संद्रमा नौ बजकर 8 मिनट तक में राशी में रहेगा उसके बाद में राशी से निकल कर में इस राशी में चले जाएंगे आईए बात करते हैं आपका देनिक राशी फल और यहाँ प्रडिक्शन आपके चंद्र राशी पर आधारित है आपकी कुंडली में यहाँ दो बड़े ग्रह आपको सबसे पहले जौब में प्रमोशन दिलाने का कारी कर सकता है जिस छेतर में आप जौब कर रहे हैं नौकरी कर रहे हैं अगर आप उश में कोई अस्थान परिवर्थन शाहती हैं अस्त्रांतरन की योजना बना रहे हैं तो यहाँ कारी आपका शंपन करवा शकता है अगरा जो बदलाव आपकी जिंदगी में करने जा रहे हैं वो है आपके घर में जो परिशानियां आर्थिक तंगियां लंबे समय से आपको परिशान करते आ रहे थे तो उनको अब आपकी जिंदगी से दूर भगाने वाले हैं जी हाँ दोस्तों इसमें आपको भी थोड़ा सा प्रियाश करना होगा क्योंकि दोस्तों भगबान सिर्फ सहारा देती हैं आपका आत्म विश्वास बढ़ाने का कारी करती हैं आपका मनोबल बढ़ाने का कारी करती हैं अगला कारे आपको ही करना पड़ेगा अगला जो बदलाव आपको देखने को मिलेगा वो है आपके वरसों पड़े अधूरे जो कारे थे वह संपन कराएंगे और जो कारे बनते बनते 20 में रूप जाता था 20 में अटक जाता था उश में अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि जो बड़े ग्रह है कोई ऐसा वैशा नहीं है कोई मामूली नहीं है ये आपको हर तरह शे लाब दिलाने का प्रयाश करेंगे अगर ऐसे सिच्वेशन में आप थोड़ा सा भी प्रयाश कर लेंगे तो शोने पे सुहागा हो जाएगा जीहा दोस्तों इसके उपरांथ आपके जो समय होंगे शितारे कहते हैं आज आप सिरे से सुरू करेंगे और एक वकताशे दूसरे तरफ आप अपना रूख अपना शक्ति हैं क्योंकि ये नया अवशर आपको आगे बढ़ने के मौके दे सकता है लेकिन धोखा दड़ी के प्रस्ताओं से जो है आप साउध्वान हैं कोई आपकी छमता और चतुराई अनु प्रांट आप के लिए जो समय हूंगे दोस्तों आपको बता दे कि आज का दिन शम्रिद्धी के नए कारिकरम शुरू करने के लिए बहुत अच्छा दिन कहा दा सकता है अगर आप किसी नए पर्योजना के बारे में काफी जो फिसर में भी किसी नए नतीजे तक नहीं बदलाव आएगा और नकारत मकता कम होगा वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय हूंगे आपको बता दे आपको यहाँ बात बहुत ध्यान चे समझने की अबर्शक्ता है कि आपका स्वास्थे आपकी संपती है और आपको इसका बहुत ध्यान रखना है चाहे छोड़ी मोड परिशानी का रूप बन सकता है इस बात का जरा ध्यान रखिएगा आज स्वास्थे संबंधित कोई कारिकरम कोई खेल या कोई अभ्यास का अक्षा शुरू करने के लिए बहुत अच्छा दिन है तेराकी या पानिस संबंधित कोई अन्य कारिकलाव विश्यस लाग करी हों तो उसकी सफलता की संभावनाई बहुत अधिक होंगी वही दोस्तों आप के लिए जो समय होंगी देखिए आज का दिन आपके संबंध के मामले में काफी महत्पूर्ण साबित हो शकता है आप जो है अचानक अपने किसी करीबी को नए नजरिये से देखना शुरू कर सकती हैं और इससे आपको अपने संबंध के दिशा से जुदा सही फैसला करने में काफी हद तक मदद मिलेगी अब आप बेजान हो चुके हैं संबंधों शे बाहर निकल कर उन संबंधों को समय देने के लिए खुद को तयार पाएंगे जिनों ने आपको मजबूत बनाया है और यहां तक इस मुकाम तक लेकर आया है वही दोस्तों आज किश्मत के सितारे कहती हैं कि आज बिना किसी कारण की जिद्दी बने हुई हैं और सब के कहने तथा अपने खुद के मन की भी नहीं सुनना साहती हैं आपको यहां समझना है कि इस रवयेशे आपको कुछ हासिल नह आने के लिए अपने दिल और दिमाग को खुला रखना होगा तभी आप शबी पहलों को समझ पाएंगे और जीबन में आगे बढ़ पाएंगे देखिए दोस्तों जीबन में अगर आपको आगे बढ़ना है उडान भरनी है तो आपको हलका रहना होगा क्योंकि वही उड़ जा सकता है जो हलका रहता है इसलिए जादा तनाव जादा टेंशन नहीं लेना है सांत मन से आपको कारी करना है तभी आप जो है कारी में शब्लता हासिल कर पाएंगी वही दोस्तों आपको अपने रिस्तों में ऐसा आभाश हो रहा है कि सब कुछ सही है और ये रिस्ता तब आगे बढ़ें जो आप सोच रहे हैं वो सही होगा या आपको कुछ ऐसा मिलेगा जिसकी आप अभी तक अन्देखी करती आ रहे हैं इसलिए आपको थोड़ा सा दिमाग सांथ करके सोचना होगा नहीं तो आगे चलकर आपको पस्ताना ना पड़े इस बात का जरा ध्यान रखिएगा और यह आपको ही सूचना पड़ेगा दोस्तों समय अभी को मिलाकर आपके लिए बहुत बढ़िया है बहुत अच्छा है भागी आपका एट्टी शवन पर्चिस साथ दे रहा है और आगे आपको कामों में भी सफलता मिलती रहेगी दोस्तों अभी के लिए आप शभी को दिल से धन्यवाद दिन आपका शुब हो मातारानी आपको श्वास्त रखे निरोगी रखे धन्यवाद अब बात करते हैं शुबरंग और शुब अंक की तो आज आपका शुबरंग है बादामी कलर और शुब अंक है पाज दोस्तों भाग्य साथ निभाएगा तक अंकल मैहोद जैमादादी